नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YT Education में। 67वीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा और मेंस एग्जाम को लेकर यहाँ पे अगर हम बात करें तो एग्जाम पैटर्न से आप लोग काफी वाकिफ होंगे। जी हाँ दोस्तों, तीन फेज का ये परीक्षा है, पीटी, उसके बाद मेंस और उसके बाद इंटरव्यू। ये तीन जो है यहाँ पे सेक्शन है जिसमें कि आपको यहाँ पे पार करके इसकी परीक्षा को पार करके अपने पोस्ट को ले सकते हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो 802 पोस्ट हो चुके हैं। कल के एक न्यूज़ अपडेट के माध्यम से मैंने आपको बताया भी था, नोटिस नोटिफिकेशन के माध्यम से, कि अब टोटल पोस्ट हो गए हैं 67वीं BPSC में 802। अब रही बात इसमें कि देखिए ये जो परीक्षा है, ये परीक्षा में हमें कैसे पास करना है और कैसे फेल हो जाते हैं लोग, इसके बारे में डिस्कशन तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इसका और देना चाहूँगा। ये भारत का ही नहीं, दुनिया का मात्र एक ऐसा एग्जाम है जिसमें कि आपको फेल करने के लिए 5 ऑप्शन रखे जाते हैं। ठीक है, हर एग्जाम में अगर आप यूपीएससी का एग्जाम भी देने जाएंगे ना तो आपको 4 ही ऑप्शन देखने को मिलेंगे। विविध टाइप के क्वेश्चन होंगे, उनमें 4 ऑप्शन के बदले 4 ऑप्शन दे दिए जाते हैं, तो वो अलग चीज़ है, वो तो इसमें भी होता है। लेकिन अगर हम बात करें 67वीं BPSC परीक्षा की, तो हर एक सवाल जो कि 150 नंबर प्रारंभिक परीक्षा में होता है, यहाँ पे आपको 5 ऑप्शन वाले पेपर होते हैं। तो अपने आप में एक अनूठा एग्जाम है। और ये चूंकि बिहार का एग्जाम है तो इसलिए यहाँ के छात्रों को, छात्रों की जो मेंटेलिटी है, यहाँ पे जो भी मानसिक स्थिति है, उसको देखते हुए यहाँ पे इस एग्जाम को कठिन बनाया जाता है। तो खैर ये तो, ये तो तारीफ हो गई बिहार के छात्रों की, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट होता है कि हमें इसमें एंट्री कैसे लेना है। तो हम पहले तो बात करेंगे एंट्री कैसे होगा और बाद में बात करेंगे कि आप इसमें फेल कैसे होंगे। तो चलिए लेकर चलते हैं इनके अपडेट पे। दोस्तों अगर हम बात करते हैं पहले इसके सिलेबस पैटर्न की, तो सिलेबस पैटर्न में हमारे पास जो सब्जेक्ट्स हैं होते हैं वो एक तो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इसके अलावा साइंस, करंट अफेयर और सबसे इंपॉर्टेंट बिहार स्पेशल। चूंकि देखिए बिहार का एग्जाम है तो बिहार स्पेशल से क्वेश्चन भी होंगे बिल्कुल। तो बिहार स्पेशल में हमें क्या पढ़ना है, क्या करेंट भी पढ़ना है, हमें और क्या चीज़ें इसमें इंक्लूड रखनी है, क्या-क्या चीज़ें एक्स्ट्रा पढ़नी है, वो भी जानेंगे। करंट अफेयर के लिए कोई देखिए पर्टिकुलर तो बुक नहीं, लेकिन मैं आपको यहाँ पे फिर भी बुक रिकमेंड करूंगा। साइंस के लिए भी टॉपिक एक्सपेक्टेड होते हैं, क्योंकि अगर आप लोग पढ़ रहे हैं और एग्जाम दे रहे हैं BPSC का, तो बिना साइंस के तो आप लोग कहीं एग्जाम पास ही नहीं कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी तो आप लोग लगातार इस पैटर्न को फॉलो करते आ रहे हैं बिहार के अगर परीक्षाएं दे रहे हैं तो। जो छात्र नए हैं उनके लिए भी कोई यहाँ पे बड़ी बात नहीं है, आप लोग भी इस पीटी एग्जाम को जी हाँ पास कर सकते हैं।
तो अब इस वीडियो को देखने के बाद भी मुझे नहीं लगता है कि आपको फिर से स्ट्रेटजी वीडियो की जरूरत पड़ेगी। ध्यान से सुन लीजिएगा। देखिए, चूंकि आप सभी को पता है कि अगर एक इतिहास है हमारा, ऐसा टॉपिक है जो कि प्रीवियस ईयर के पेपर के माध्यम से अगर हम लोग देखें तो सबसे ज़्यादा टॉपिक से यहाँ से भी क्वेश्चन और बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप हिस्ट्री के बारे में हम थोड़ा सा पहले विस्तारित करते हैं। यहाँ पे ये जो है हिस्ट्री दोस्तों हमारा, इसमें तीन पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। आधुनिक भारत का इतिहास, प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास। इसमें हमें बुक कौन कौन से रिकमेंड करने चाहिए, और चूंकि देखिए बिहार भी है तो बिहार का इतिहास से भी क्वेश्चन रहेगा, तो इसको मैंने साइड में अलग बताया है, इसके बारे में बुक भी मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है दोस्तों। ठीक है, तो अगर आप दोस्तों आधुनिक भारत के इतिहास के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आपको कहाँ से कहाँ तक पढ़ना चाहिए? आपको ज़्यादा नहीं, सन 1905 से लेके 1947 तक का जो पूरा का पूरा इतिहास है उसको ख़त्म करना होगा। यहीं से आधुनिक भारत के इतिहास में प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। प्राचीन भारत के इतिहास की बात करें तो अगर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा वेद, ग्रंथ, लेखक, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन उठते हैं एग्जाम में। तो उसके लिए मैं आपको अगर बुक कोई रिकमेंड करूंगा, बेस्ट बुक है आपके लिए स्पेक्ट्रम। ठीक है, हाईली रिकमेंडेड है, क्योंकि ये आपका बुक जो है ना, ये आपका बुक जो है काम करेगा आपके मेंस एग्जाम में भी। दूसरा अगर मैं बुक रिकमेंड करूं, देखिए इन सभी बुक में कोई एक ही बुक लेना है। लोग कहते हैं ना कि आ, मैंने दस बुक को ख़त्म किया है, दस बुक को ख़त्म किया है दस बार में, लेकिन मैं कहता हूं कि आप एक ही बुक को ही उठाइए, उसको दस बार ख़त्म कीजिए, आपसे बेस्ट कोई बन ही नहीं पाएगा। क्योंकि बुक कोई भी ख़राब नहीं है, किसी का भी कलेक्शन ख़राब नहीं है, सब कंपटीशन में बुक अपने आप में यहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा मटेरियल, ज़्यादा ज़्यादा डेटा भेजने का प्रयास करता है। तो आप लोग के लिए जो भी बुक है इन चारों में से कोई एक बुक ले सकते हैं। देखिए अभी हाल ही में यहाँ पे डॉक्टर अजीत कुमार सिंह का, जो कि आईएएस अधिकारी हैं, उन्होंने अपने एक बुक भी लिखा है सामान्य ज्ञान का, तो ये बुक भी आप लोग ले सकते हैं। ठीक है, इसमें सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से सजा कर दी गई है। तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा स्पेक्ट्रम को। अगर वो नहीं ले सकते हैं आप लोग, नहीं पढ़ना है, जैसे वो तो थ्योरेटिकल पार्ट है यहाँ पे नहीं पढ़ पाते हैं, तो आपको मैं बोलूँगा कि क्राउन पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छी बुक है ये, और सामान्य ज्ञान की ये इनकी एक बुक ले सकते हैं आप लोग। तो इन चारों में से जी हाँ कोई भी एक बुक उठा लीजिए, यहाँ पे आपके लिए ये बेस्ट बुक होगा दोस्तों। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट तो पढ़ना है भाई, तो पढ़ना है तो आपको स्पेक्ट्रम पढ़ना होगा। और ये मैं खासकर आपको बोलूँगा कि आप सन 1905 से लेकर सैंतालीस तक जो समय काल था उसको पढ़ने का प्रयास कीजिए। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके यहाँ से आते हैं इस टॉपिक से।
इसमें दोस्तों एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बिहार का इतिहास हमें पढ़ना है, क्योंकि सभी जितने भी अगर हम पूरे भारत का इतिहास देखें तो वो कहीं ना कहीं जाके कनेक्टेड है हमारे बिहार के इतिहास से। तो आपके लिए एक बुक है यहाँ पे दोस्तों, जिस बुक को मैं रिकमेंड कर रहा हूँ, जी हाँ, जो कि आप ये पुस्तक ले सकते हैं। लेकिन इसके अलावा एक पुस्तक और है जिसको बारे में अभी थोड़ा लास्ट में बताऊंगा वीडियो में, तो उसको भी जरूर आप लोग ले सकते हैं। ये बुक जो है दोस्तों, आपको बता दें, ये जो पुस्तक का नाम है दोस्तों, ये है बिहार एक अवलोकन, जिसके राइटर हैं विभास पैनोरमा। तो आप लोग इनकी पुस्तक ले सकते हैं, विभास पैनोरमा की पुस्तक ये ले सकते हैं। लेकिन मैं एक बुक और रिकमेंड करूंगा जो कि और भी अच्छी बुक है इससे, इन दोनों में से कोई एक ले लीजिएगा। मैंने बोला ना कि आप दस पुस्तक से पढ़ने से अच्छा है एक पुस्तक को पढ़ें, दस बार पढ़ें, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। देखिए ये तो हो गया आपके इतिहास के बारे में सारी जानकारी। ये जो बुक आपको दिख रही है दोस्तों, ये केटीसी पब्लिकेशन की बुक है। केटीसी पब्लिकेशन की बुक मैं उनको रिकमेंड करता हूँ, जैसे कि बहुत सारे छात्र क्या होते हैं कि लगातार दो तीन साल से अपनी तैयारी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनका आ, जो मतलब समझ है उनके जो एग्ज़ाम को लेकर वो कहीं ना कहीं छूट रहा है कुछ कारणों से। तो अगर वो पढ़े हुए हैं ये सारी चीज़ें, तो आप जो है इस पब्लिकेशन की भारतीय इतिहास की ये पुस्तक ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो ये टॉपिक जो है बिहार इतिहास से संबंधित हो गया। जो भी छात्र इसको पढ़ना चाहता है ये पुस्तकें ले सकता है। इनमें से मैं बोला आपको कि कोई एक पुस्तक लीजिए, कोई एक पुस्तक उसको दस बार खत्म कीजिए, बस इस बात का ध्यान रखिएगा। अब टॉपिक आता है ज्योग्राफी का, एक ऐसा टॉपिक जो कि सबसे मज़ेदार टॉपिक है, मतलब पढ़ने में भी मजा आए आपको। तो भारत का भूगोल इसमें पढ़ना है, विश्व का भूगोल, भौतिक भूगोल, जिसके लिए भी जो पुस्तकें आपको मैंने बताई है, ये इन दो पुस्तकों के अपने पास आप रख सकते हैं चीज़ें, ठीक है। लेकिन बहुत सारे छात्र एनसीईआरटी को यहाँ पे बोलते हैं कि हमें अच्छा लगता है, हमें ये बुक पढ़ना पड़ेगा इसके लिए। तो देखिए एनसीईआरटी जो है ना, आप सिक्स टू ट्वेल्थ ले सकते हैं। और अगर आप छात्र यहाँ पे भौतिक भूगोल की बात करते हैं तो भौतिक भूगोल में आप एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ का महेश बर्नवाल की पुस्तक आती है, वो आप ले सकते हैं। यह मैं रिकमेंड करूंगा आपको यहाँ पे कि अगर आप ज्योग्राफी के लिए जाते हैं तो आप ओल्ड एनसीईआरटी अगर पढ़ना पसंद करते हैं, है ना, वैसे तो न्यू एनसीईआरटी से भी आप तैयारी कर सकते हैं, बट ओल्ड एनसीईआरटी पसंद करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं आप, तो सिक्स टू ट्वेल्थ वाला आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। और इंग्लिश मीडियम में Oxford university sorry Oxford publication का एक बुक आता है दोस्तों, जो कि ओल्ड एनसीईआरटी में भी आपको मिलेगा, ठीक है। या फिर या फिर इतना नहीं भी पढ़ना चाहते, इतना डीप में ज्योग्राफी को लेकर नहीं भी जाना चाहते हैं, तो आप ओल्ड एनसीईआरटी का ही इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाला, जी हाँ, आप नोट्स खरीद के पढ़ सकते हैं। ये इससे ज़्यादा कुछ चीज़ें मैं नहीं बोलूँगा, आप इनसे भी पढ़ सकते हैं, बट अगर इनको ज़्यादा आप डीपली पढ़ना चाहते हैं, एनसीईआरटी पढ़िए सिक्स टू ट्वेल्थ वाला। अगर थोड़ा सा लाइट में लेके जाना चाहते हैं तो ओल्ड एनसीईआरटी पढ़िए इलेवन ट्वेल्थ का सिर्फ, बस, ठीक है। तीन में तीन पार्ट है हमारा, भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल और भौतिक भूगोल। भारत के भूगोल से भी टॉपिक सबसे ज़्यादा क्वेश्चन एग्जाम में रहेंगे आपके, तो इस बात का आप ध्यान जरूर रखेंगे।
अब रही बात दोस्तों पॉलिटी की। पॉलिटी के लिए मैं बोलूँगा कि कोई भी बुक आपको लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास सामान्य घटना चक्र है तो आप उसको लेकर पढ़िए और उसी से रिलेटेड जितने क्वेश्चन उसमें दिए गए हैं, वो क्वेश्चन बैंक आता है, उस क्वेश्चन बैंक को खत्म कर जाइए, ठीक है। फिर भी अगर आप लोग, जैसे कि बहुत सारे छात्र मेंस की तैयारी में लगे रहते हैं, अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप चुपचाप यहाँ पे सिक्स टू ट्वेल्थ का एनसीईआरटी का पॉलिटी का बुक लीजिए। ओल्ड एनसीईआरटी मिलता है तो और अच्छी बात है, वो आप लोग पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग नई एनसीईआरटी भी पढ़ सकते हैं, बट सिक्स टू ट्वेल्थ कोई एक पुस्तक लीजिए और उसको खत्म कीजिए। घटना चक्र रखना जरूरी है पॉलिटी के लिए, क्वेश्चन बैंक के लिए, ठीक है। बहुत सारे लोग बोलेंगे एम लक्ष्मीकांत का पढ़ना, तो देखिए संभव नहीं है, वो उसको पढ़ने के लिए पूरा एक साल चाहिए और आपके पास समय नहीं है उतना। तो अभी मैं रिकमेंड करूंगा आप लोगों को कि आप लोग जो है क्वेश्चन बैंक लीजिए घटना चक्र का, सामान्य घटना चक्र का सिक्स टू ट्वेल्थ वाला, ये ध्यान रखिए। एनसीईआरटी आप पढ़ सकते हैं या तो ओल्ड एनसीईआरटी भी आप पढ़ सकते हैं दोस्तों। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा है साइंस का। साइंस में मैं भी आपको फिर से यहाँ पे एक थोड़ा सा रिमाइंड करवाना चाहूँगा कि इसमें भी आपके पास एक घटना चक्र क्वेश्चन बैंक होना चाहिए, इसको ध्यान में रखिएगा। NCERT nine to twelfth, NCERT nine to twelfth ये आपके पास एक बुक होनी चाहिए, या फिर टीएमएच। मैंने आपको फिर से बोलना है यहाँ पे कि कोई एक, इनमें से कोई एक पुस्तक आपके पास होनी चाहिए, उसी को बार बार पढ़ना है, बार बार खत्म करना है। सामान्य विज्ञान का जो घटना चक्र है कुछ इस तरह से आपके पास बुक होगा, या फिर आप एनसीईआरटी का नाइन टू ट्वेल्थ ले सकते हैं। नहीं, अगर इसमें भी आप नहीं रखना चाहते हैं इस पुस्तकों को, चुपचाप लूसेंट का साइंस उठा के पढ़ लीजिएगा, बेस्ट बुक है और ये आपका बेसिक बुक है, ठीक है। तो इस बुक को आप लोग ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं। जीके के लिए भी मैं आपको बहुत बार रिकमेंड करता हूं कि लूसेंट पढ़िए, बट अब थोड़ा सा एग्जाम का पैटर्न बदल रहा है तो चीज़ें अलग से पढ़ रहे हैं, तो लोगों को मैं आपको जो बुक बता रहा हूँ उन सभी बुक को फॉलो करें, देखिए रिजल्ट होगा। या फिर आप भरोसा कर सकते हैं यहाँ भी एनसीईआरटी सिक्स टू ट्वेल्थ के या पुस्तकों पे एनसीईआरटी पढ़ने में अगर आप थोड़ा सा एनसीईआरटी को पढ़ने में अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे हाईली जो कहते हैं ना कि मतलब इच्छुक हैं, तो आप लोग अगर हैं यहाँ पे तो आप लोग पढ़िए एनसीईआरटी, ये बेस्ट है। घटना चक्र का ये क्वेश्चन बैंक जरूर रखिएगा प्रैक्टिस के लिए, जहाँ पे आपको यहाँ पे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे एग्जाम में। अब मैं बात करूंगा दोस्तों यहाँ पे करंट अफेयर को लेकर। करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जहां से आपको कुछ समझ नहीं रहता है कि क्वेश्चन कहां से और कैसे पूछे जा सकते हैं। बट हमारा कहना है यहाँ पे कि अगर आप निरंतरता से वन बाई वन करके हर महीने का करंट अफेयर आप पढ़ते हैं तो आपको कहीं से करंट उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि आपके पास हर महीने का या तो परीक्षा मंथन आना चाहिए या फिर हर महीने का प्रतियोगिता दर्पण आना चाहिए। एक मासिक पुस्तक और चल रही है मार्केट में जो कि स्पीडी है। यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें संक्षिप्त में करके बताई तो दी जाती हैं, आपके पास ये पुस्तक भी होनी चाहिए प्रैक्टिस के तौर पे, ये रखना पड़ेगा। बट परीक्षा मंथन एक ऐसी पुस्तक है जो कि आपको हर महीने का ये मंथली पुस्तक है, आपके पास अगर नहीं आता है तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है आपको करंट अफेयर में।
मैं आपको करंट अफेयर के लिए हमेशा बोला हूँ कि आप लोग जो है अपना खुद का नोट्स बनाइए, या खुद के नोट्स बनाकर ही आगे किसी चीज़ को पढ़ने के लिए बनाते जाइए। कुछ इस तरह से अगर आप लोग चीज़ों को जब लिख देंगे, जब आप रिवीजन करेंगे तो ये नोट्स ही आपके काम आएगा। तो कुछ इस तरह से नोट्स आप बना के अपना रखते रहिएगा। दोस्तों अब बात होगी बिहार स्पेशल की, क्योंकि बिहार का एग्जाम है और बिहार का एग्जाम है तो बिहार से जरूर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सबसे अगर मैं बात करूं करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर में आप लोग बजट जो कि बीस इक्कीस वाला बजट था बिहार का, वो पढ़ना है आपको। यहाँ से सबसे हाईली रिकमेंड कर रहा हूँ इसको पढ़ने के लिए। आर्थिक समीक्षा बिहार की, किस में किसको कितना बजट आवंटन किया गया, किस में कितना पैसा डाला गया, कौन सी योजना चल रही है, कौन सी योजना यहाँ पे सफल हो रही है, विफल हो रही है, सब के बारे में आपको आर्थिक समीक्षा में पढ़ना पड़ेगा। जिसके लिए देखिए मैं आपको बुक तो यहाँ पे नहीं बोलूँगा कि करंट अफेयर बिहार के लिए कोई बुक आप ले सकते हैं या पढ़े उसको, है ना। बुक जो है करंट अफेयर वाला वही सब आपको पढ़ना है, या प्रतियोगिता दर्पण पढ़िए, या परीक्षा मंथन पढ़िए, या एसपीडी साइंस पढ़िए, एसपीडी करंट अफेयर पढ़िए। बट अगर यहाँ पे आप बिहार का इतिहास, बिहार का भूगोल, बिहार का भौगोलिक स्थिति और बिहार की जलवायु, ये चार टॉपिक को भी आपको साथ में कवर करना है। तो मैंने आपको ये तो बताया यहाँ पे इनका ये पुस्तक, ठीक है। इसके अलावा डॉक्टर मनीष रंजन की भी पुस्तक आती है दोस्तों बिहार सामान्य ज्ञान की, तो आप इनकी ये पुस्तक भी जरूर रख सकते हैं अपने पास अगर ये नहीं लेते तो। बट कोई एक ही लेना पुस्तक, पर ये ध्यान रखिएगा अगर आप ये पुस्तक लेते हैं तो ये मत लीजिएगा, ये ले रहे हैं तो ये मत लीजिएगा, ऐसा मैं कह रहा हूँ। यहाँ टॉपिक से आपके क्वेश्चन बिल्कुल रहते हैं एग्जाम में, तो इसलिए आपको ये आप इनसे कवर कर सकते हैं। डेटा ज़्यादा है, कलेक्शन ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा है। इसके एक रिलेटेड क्वेश्चन, एक रिलेटेड बुक और आती है जो कि 700 करीब एमसीक्यू उसकी वो पुस्तक है बिहार स्पेशल, तो वो पुस्तक भी ले सकते हैं आप लोग। दोस्तों अगर आपको इस एग्जाम में कोई पास करवाने का वो गट्स रखता है तो वो है दोस्तों आपका बिहार का क्वेश्चन, करंट अफेयर का क्वेश्चन और विज्ञान का क्वेश्चन, ठीक है। तो ये तीन टॉपिक आपको इतने हाईली यहाँ पर रिकमेंड कर रहा हूँ पढ़ने के लिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बोलूँगा कि बिहार के क्वेश्चन कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन हो सकते हैं, 35 भी हो सकते हैं। करंट अफेयर का कोई यहाँ पे कह सकते हैं कि वो अंदाज़ा नहीं है कि कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी एग्जाम होगा तो 2019 का भी क्वेश्चन पूछ देगा, 2021 से भी क्वेश्चन पूछ देगा, या 2018 के भी क्वेश्चन पूछ देगा। तो ये आपको रेगुलरिटी में रखना होगा, प्रैक्टिस बना के रखना होगा, और खासकर एक साल का तो करंट अफेयर आपको कंप्लीट यहाँ पे करके रखना होगा, जिसके लिए कि मैंने आपको बुक रिकमेंड कर दिया। साइंस में भी मैंने आपको बुक रिकमेंड किया है, आप लूसेंट साइंस पढ़िए या फिर आप यहाँ पे घटना चक्र रख लीजिए क्वेश्चन बैंक, जिससे कि आप अभ्यास कर सकें। और दोस्तों यहाँ से ये तीन टॉपिक ही आपको जो कि पास करवा सकता है, लेकिन फेल कौन करवाएगा?
तो आप फेल कैसे होते हैं, सबसे इस पे जाननी जरूरी है। क्योंकि देखिए किसी भी एग्जाम का आपने जब एंट्री जान लिया कि ऐसे हम पास कर सकते हैं, तो एग्जिस्ट भी जानिए यहाँ पे, क्योंकि एग्जिस्ट नहीं जानिएगा तो आप बाहर निकल नहीं पाएगा, आप उसी में नर्वस हो जाएंगे, परीक्षा देने देने तक आप परीक्षा पास नहीं कर पाएंगे, आप परीक्षा में फेल होते रहेंगे हमेशा की तरह। तो ये जानना जरूरी है आपका कि आप फेल कैसे हो सकते हैं या होंगे। तो फेल होने का यहाँ पे बस आपका एक ही रीज़न होता है, यहाँ पे दो रीज़न है यहाँ पे मैंने लिखे हैं। एक तो आसान प्रश्नों को गलत करके आना एग्जाम में। आप इतने कठिन कठिन प्रश्नों को सॉल्व करते रहते हैं, प्रैक्टिस करते रहते हैं, आसान प्रश्नों पे ध्यान नहीं देते हैं। और अब मैं आपको फिर से यहाँ बोलना चाहूँगा कि अगर आप तीन से ज़्यादा क्वेश्चन गलत करके आ गए आसान प्रश्न, तो आप भूल जाइएगा, फिर अगले एग्जाम की तैयारी में लग जाइएगा, सड़सठवीं के बाद अड़सठवीं में लग जाइएगा, ठीक है। तीन प्लस क्वेश्चन अगर आपने आसान क्वेश्चन गलत करके आए हैं तो आप मान के चलिएगा कि ये एग्जाम आपका नहीं निकल रहा है। दूसरा कि रिवीजन नहीं करना। आप क्या होते हैं कि आप एक ही चीज़ को, ये दस चीज़ों को दस बार पढ़ते हैं। जैसे कि कोई भी बुक उठाया, पढ़ा, ख़त्म किया, उसको भी पढ़ा, ख़त्म किया, तीसरे को भी पढ़ा, ख़त्म किया। लेकिन आप लोग ये नहीं करते हैं कि किसी एक बुक को दस बार पढ़ लें। किसी भी एक बुक को, मैं अभी वीडियो में बोल रहा था आपको कि किसी भी एक बुक को उठाइए, चाहे वो कोई भी सब्जेक्ट का हो, उसको रिवीजन कीजिए, पढ़िए, रिवीजन कीजिए, पढ़िए, रिवीजन कीजिए। मतलब कि आपके पास अगर चार से पाँच बुक मैंने आज बताया है आपको, तो ये चार से पाँच बुक ही अपने पास रखिए, उसको पढ़ के रिवीजन करना है हर एक सब्जेक्ट का जो जो बताया मैंने बुक। तो ये फेल होने से आपको बचा सकता है नियम। तो फेल ऐसे होते हैं। तो देखिए कहीं ना कहीं अगर मैं आपको बताऊं कि जब एंट्री है तो एग्जिस्ट भी है, तो एग्जिट इस तरह से आप ले सकते हैं, यहाँ से बचाव कर सकते हैं अपना, ठीक है। आप सोच सकते हैं कि आपका यहाँ पे फेलुअर कहाँ रहा है और कैसे आप फेल किए हैं। तो आसान प्रश्न गलत नहीं करना है, ये ध्यान में रखिएगा अगर पास होना है तो आसान प्रश्न को गलत नहीं करना। तीन से ज़्यादा क्वेश्चन या चार क्वेश्चन से ज़्यादा क्वेश्चन गलत मत कीजिएगा, आसान प्रश्नों को मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ यहाँ पे। और रिवीजन तो छोड़ना नहीं है, एक पुस्तक को दस बार पढ़िए, दस दस पुस्तक को एक एक बार नहीं पढ़ना है। ऑल द बेस्ट। ये था आज के इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के लिए स्ट्रेटजी वीडियो। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया हो तो क्षमा करेंगे। मिलेंगे अगली वीडियो में, धन्यवाद।